हेलो मेरे यूट्यूब के सारे प्रिय मित्रों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम सिर्फ एक पुराने कंगन से अपने अनाजों में से जो कीड़े घुन पड़ते हैं उनको दूर करने वाले हैं। बहुत ही आसान सा ट्रिक है दोस्तों और बहुत ही पुराना ट्रिक है। वैसे तो दोस्तों अनाजों में जो कीड़े पड़ते हैं उनको दूर करने के लिए मार्केट में दवा आसानी से मिल जाती है, पर वो हमारे लिए सुरक्षित नहीं है, केमिकल से भरपूर रहते हैं। कितना बार भी हम चावल दाल को धुले पर केमिकल रह ही जाता है, जो हमारे लिए काफ़ी हानिकारक होता है दोस्तों। तो दोस्तों इन सभी से बचने के लिए हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एक घरेलू नुस्खा, जो बहुत ही शानदार नुस्खा होने वाला और आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा। और दोस्तों अगर आप लोग इसे एक बार फॉलो कर लेंगे तो मेरे तरफ से सौ परसेंट क्या एक सौ एक परसेंट गारंटी है, आपके अनाजों में कीड़े मकोड़े कभी नहीं लगेंगे। तो चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं, इसे कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमको एक पुराना कोई चौड़ा वाला कंगन ले लेना है, जो हम लोगों के घरों में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसके बाद हमको लहसुन की कुछ कलियां ले लेना है। तो हमने यहाँ पर बीस पच्चीस लहसुन की कलियां ले लिया है और इनको छील लिया है। फिर इसके बाद हमको कुछ कड़ी पत्ते ले लेना है। तो हमने यहाँ पर आठ सात डंठल कड़ी पत्ता ले लिया है, जो हम लोगों के घरों में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। कड़ी पत्ते के डंठल से हमें पत्तियां को सुरुक लेना है, जो कि बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। अब यहीं पर सुई लेंगे और धागा, धागे को हमने सुई में दो फेरे में करके डाल दिया है और नीचे एक गांठ दे दिया है। अब इन धागों में हमें सुई की मदद से लहसुन और पत्तियों को पिरो लेना है। सबसे पहले एक लहसुन की कलियां डालेंगे, छः सात कड़ी पत्ते डाल देंगे। इसी तरह से सारे धागे में हमें इन सभी को पिरो लेना है। लहसुन और कड़ी पत्ते को दोस्तों हमने धागे में पिरो लिया है, देख सकते हैं एक माले का आकार का बन के रेडी हो चुका है। पिरोने में बड़ा मज़ा आया है। अब यहीं पर जो हमने कंगन लिया था उसे ले लेंगे। अब इस पिरोए हुए लहसुन और कड़ी पत्ते को हमें कंगन में चूड़ी की तरह लपेट लेंगे। तो आप लोग वीडियो में देख सकते हैं किस तरह से हम कर रहे हैं। तो हल्के हल्के हाथों से करेंगे और इन्हें अच्छी तरह से चूड़ी में चारों तरफ लपेट लेंगे और लपेट कर इन्हें अच्छी तरह से एक गांठ दे देंगे। कंगन में हमने अच्छी तरह से इसको लपेट लिया है, देख सकते हैं आप लोग ये फूल की तरह बनके रेडी हो चुका है। अब चावल की टंकी लेंगे तो आप लोग देख सकते हैं मेरे चावल में पहले से ही कीड़े पड़े हुए हैं। अभी आप लोगों को निकलते हुए लाइव दिखाएंगे दोस्तों। अब यहीं पर एक भगोना ले लेंगे और आधे चावल को निकाल देंगे। निकालने के बाद अब बने हुए कंगन को हम इसमें रख देंगे। फिर इसके ऊपर से हम निकाले हुए चावल को डाल देंगे।
दोस्तों, अगर आप लोग कुंटल के गेहूं चावल स्टोर करते हैं तो आप लोग एक कुंटल में कम से कम चार से पाँच कंगन इसी तरह से बनाकर डाल दीजिएगा। देखिए आपके गेहूं चावल में कीड़े कभी नहीं लगेंगे। और दोस्तों, अगर आपके गेहूं चावल में या दाल में कीड़े लग जाते हैं तो आप लोग इसी तरह से ट्रिक फॉलो करिए और उसे कम से कम दस से पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए और आपके कीड़े देखिए पाँच मिनट में गायब हो जाएंगे। फिर इन्हें आप साफ करके अच्छी तरह से रख सकते हैं। दोस्तों, अब इनको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और कीड़े को निकलते हुए अभी आप लोगों को हम लाइव दिखाते हैं। तो दोस्तों, दो मिनट भी नहीं हुआ, आप लोग देख सकते हैं लाइव कीड़े कितने आसानी से निकल रहे हैं, देख सकते हैं। पूरे अभी पाँच मिनट भी नहीं हुए हैं, कम से कम दो मिनट हुआ है और कीड़े निकलना चालू हो गए हैं। दोस्तों, बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि पत्ती और लहसुन को धागे से पिरोने से अच्छा हम ऐसे भी तो डाल सकते थे, पर आप सही सोच रहे हैं दोस्तों, पर इस तरह करने से आपकी समय की बचत हो जाती है और आपके चावल भी बन के रेडी हो जाते हैं। दोस्तों, अगर उस तरह से हम डालेंगे तो इनको पछोड़ने में, निकालने में काफ़ी टाइम लगेगा। दोस्तों, अगर आप लोगों के अनाज अधिक हों और इसमें कीड़े और भी अधिक हो तो आप लोग उसको इसी तरह करके कम से कम बीस से पच्चीस मिनट के लिए ऐसे ही खुला छोड़ दीजिए और देखिए आपके सारे घुन कीड़े जो हैं वो गायब हो जाएंगे। तो दोस्तों, इस ट्रिक को आप लोग दाल, चावल, गेहूं हर अनाज में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो मेरी आप लोगों को कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताइएगा और नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है उसे आप लोग लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।